भाईजी मोबाइल एंड इलेक्ट्रॉनिक बंडा जीरो प्रतिशत ब्याज पर फाइनेंस सुविधा उपलब्ध है एवं सभी कंपनियों के मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण उचित रेट पर उपलब्ध हैं।
छतरपुर पुलिस ने ब्लाइंड मर्डर का खुलासा करते हुए आरोपी पति पत्नी को गिरफ्तार कर लिया है। पत्नी पर बुरी नजर रखने पर पति ने युवक की जान ले ली थी। आयोजित पत्रकार वार्ता में पुलिस अधीक्षक अमित सांघी ने बताया कि मृतक राम विशाल अवस्थी को अंतिम बार खजुराहो के एल आई सी ऑफिस के पास ग्राम धवाड़ के ही एक व्यक्ति और उसकी पत्नी के साथ देखा गया था। इसके बाद ये तीनों विशाल अवस्थी की मोटरसाइकिल से बमीठा की ओर चले गए थे। इसके बाद पुलिस ने इन पति पत्नी को अभिरक्षा में लेकर सख्ती से पूछताछ की तो उन्होंने मर्डर करना कबूल किया। एस पी ने बताया कि विशाल अवस्थी आरोपी पति की पत्नी पर बुरी नीयत रखता था। इसी बात को लेकर दोनों ने उसे ऊपर पहुंचाने का प्लान बनाया और उसे जटाशंकर धाम दर्शन कर कहकर ले गए और रास्ते में उसे शराब पिलाकर मदहोश कर दिया। उस पर कुल्हाड़ी से वार कर उसका मर्डर कर दिया और इसके बाद उसकी डेड बॉडी को पेट्रोल से जला दिया। पुलिस ने मर्डर में प्रयुक्त कुल्हाड़ी और खून से रंगे कपड़े भी बरामद किए। गौरतलब है कि छतरपुर जिले के सटई थाना अंतर्गत छब्बीस जुलाई को वन परिक्षेत्र क्रमांक पाँच सौ पचपन में एक अधजली डेड बॉडी मिलने की सूचना वन विभाग के अधिकारियों ने पुलिस को दी थी और पुलिस इस ब्लाइंड मर्डर की गुत्थी सुलझाने में लगी थी। काफी मशक्कत करने के बाद पुलिस को आरोपियों को पकड़ने में सफलता मिली है।
क्षेत्र में छब्बीस तारीख को वन विभाग की सूचना पे वन में एक थोड़े से जली हुई एक लाश मिली थी। प्रारंभिक तौर पे ही ये लग रहा था कि एक हत्या का मामला है। इसमें बाद में तीन सौ दो भारतीय दंड विधान के तहत प्रकरण पंजीबद्ध किया गया पी एम रिपोर्ट आने के बाद, और एडिशनल एस पी, एस डी ओ पी और थाना प्रभारी राकेश तिवारी और उनकी टीम और साइबर की टीम ने लग कर इसको तीन दिन में खुलासा किया है। इसमें जो कहानी सामने आई है वो यह है कि मृतक राम विशाल अवस्थी जो है यह खजुराहो का रहने वाला था और इसके भतीजे के घर पर दो लोग पति पत्नी काम करते थे और ये अविवाहित था, पचास बावन साल इसकी आयु थी। पत्नी को ये परेशान करने लगा था। इस पर से इनका बीच में कई बार विवाद भी हुआ और जब इनको लगा कि ये नहीं मान रहा है तो प्लानिंग के तहत फ़ोन करके जटाशंकर घूमने के बहाने थाना सटई के जंगलों में इसको बुलाया, शराब पिलाई। जब ये पूरी तरह से नशे में आ गया तो कुल्हाड़ी से वार करके इसकी हत्या कर दी गई और इसके बाद पति पत्नी दोनों वहां से चले गए। और फिर बाद में जब ये टीम को जब इन पे संदेह हुआ तो इनको गिरफ्तार किया गया। इन्होंने अपना अपराध स्वीकार किया है। मृतक का मोबाइल भी ये ले गए थे, वो हत्या में प्रयुक्त कुल्हाड़ी और बाइक, ये तीनों ही चीज़ें इनसे बरामद हुई।
अधिकतर देखा जा रहा है सर,
टीम को इनाम भी दिया गया है।
हाँ हाँ टीम को दस हज़ार रुपये का कैश अवार्ड।
टीम को इनाम भी दिया गया है।
अधिकतर देखा जा रहा है घटनाओं के पीछे परिजन ही सामने आ रहे हैं, इसमें क्या कहना है?
हाँ, ये अभी अभी तीन चार इस तरह की घटनाएं हुई हैं जिसमें पत्नी पति जो है उसने पत्नी को कहीं आ, मारने के लिए काम किया है। खजुराहो में एक चाचा ने भतीजे को किया था, यहाँ मित्र ने किया है, और कल भी एक जो घटना हुई थी उसमें भी। तो इस तरह का है। अब ये आ, पुलिस के लिए ये थोड़ी परेशानी हो जाती है, गुंडों पे तो चेक हो जाता है, परंतु परिजन ही यदि अपराध करते हैं तो हम ट्रेस तो कर लेते हैं, परंतु उनकी रोकने की कवायद जो है वो ये होती है। अब इस पर्टिकुलर केस में भी इस पहले कोई कंप्लेंट इन लोगों ने थाने में नहीं की थी। यदि थाने में कंप्लेंट आती तो शायद कुछ कार्रवाई होती और ये नहीं होता, पर आ, ये अभी हाल में ही आपका कहना सही है कि कुछ दो तीन घटना इस तरह की आई हैं जिसमें परिजन ही।
आधार कार्ड लाएं, मोबाइल ले जाएं। भाईजी मोबाइल एंड इलेक्ट्रॉनिक बंडा, जीरो प्रतिशत ब्याज पर फाइनेंस सुविधा उपलब्ध है। Laptop, fridge, cooler, washing machine, T V, A C, water cooler, पंखा, मिक्सी एवं सभी कंपनियों के मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण उचित रेट पर उपलब्ध हैं। हमारा पता है गांधी मूर्ति के सामने, मेन रोड, बंडा, जिला सागर, मध्य प्रदेश। हमारा नंबर है eight seven one nine zero zero two five seven seven.